नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है केंद्रिय परियवरण वन और जलवायू परिवरतन मंत्री प्रकाश जावडेकर ने इंडिया CEO Forum on Climate Change की वर्चुली बैठक की अध्यक्षता की उन्होंने कहा कि जलवायू परिवरतन एक बहुत ही महतपूर्ण मुद्दा है और इस पर वैश्विक कारवाई की अवश्यक्ता है हमने पैरिस में घोशना की है कि हम उत्सरजन को 35% तक कम करेंगे बैठक में उन्होंने कहा जलवायू परिवरतन पर भारत बात कर रहा है भारत कारवाई और योगदान में दो डिगरी का अनुपालन करता है हम वैश्विक नेताओं और अन्य देशों को पैरिस समझोते पर बात करने और अनुपालन करने के लिए बोल रहे हैं केंद्रिय मंत्री ने कहा भारत दुनिया को दिखाएगा की कोरोना से कैसे निप्टा जाए जावडिकर ने कहा की भारत में कोरोना वारस की कोई दूसरी या तीसरी लहर आने की उमीद नहीं है उन्होंने अर्थ व्यवस्था को लेकर कहा कि अर्थ व्यवस्था के मोर्चे पर अच्छी खबर आ रही है अर्थ बन्होंने तिरेग यह को भीतना ओवस्था न in action and in contributions and therefore we are asking world leaders and world other countries that they also should walk the talk and they also should be compliant with the Paris agreement and that is what is needed today बतादे की पैरिस समझोता एक महत पूर्ण समझोता है जिससे जलवायू परिवर्तन और उन्सके नकारातमक प्रभावों से निपटने के लिए वर्ष 2015 में दुनिया के लगभग प्रतेक देश द्वारा अपनाया गया था इस समझोते का उदेश ये वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत सर्जन को काफी हद तक कम करना है ताकि इस सदी में वैश्विक तापमान व्रिधी को पूर्व उद्ध्योगी के स्थर से दो डिगरी सेलसियस कम रखा जा सके फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ